यहां की पूरी कमान वो हम पर छोड़ कर गई है इसलिए जो कहना है हम से कहिए हम यह रख कर आते हुआ है ऐसे क्या देख रहे है हमें भी नजर लग सकती है अचनभी उसे कहिए क्या काम है विशेश ना में हमारा रात रानी खाली कराने है हम ओरतों की रूजकारी से तिक्कत है या फिर मर्दों का तनाव बढ़ाना चाते हैं समाज पे जो धब्बा है उसे उखाड के फेखना है किस समाज की बात कर रहे हैं आप वो समाज जो छिप छिपा कर हमसे मिलने आते हैं या फिर वो समाज जो सिर्फ हमारी कम्या ढूनते हैं वो समाज जो इस गंदे काम से परिशान है वो समाज जो इन गलियों में आके अपनी आखें नीची करके चलता है जिसे आप गंदा काम कह रहे हैं वो हमारे पेट पालने का जरिया है हमारे सर पर छट पाने का जरिया है किसी अपने के ना होने के बावजूद परिवार पाने का जरिया है और तो और जो आखें नीचे करके आते हैं उनके मन में खोट है तो इसमें हमारी क्या गलती है? गंदे काम करके पैसे कमाना और उस पर आयाशी करना यही तो फित्रत है तुम जैसे ओरतों के हमारी फित्रत को आप क्या पहचानों के मर्द यहां सिफ कर्मी मिटाने आते है हमें समझने नहीं सुनो यह सब करना वक्त नहीं हमारे पास चाहते तो दस लोग को बुला कर पांच में पूरा का पूरा इरिया खुदवा देते और सब को यही का यही काड़ वाँ क्या अनुखा तरीका है आप आप हमें गाड़ोंगे लेकिन एक बात यहाद रखना यहाँ की हर औरत एक बीच है चितना अंदर गाड़ोंगे न उतना उभार कर उठकर आएगी भू सरा मानी चाहिए तुम लोग को इस धंदे में कुछ कर एक पात यहाद रख़ो कर दयां करें कि कोशिश करेगा पिर च किस संस्कृती की बात करें हैं कि संस्कृति का भेका लेक रखायाँ कि ती कलगाओ तो spider ना लगाओ तो दूरा चारी घृ seguinte में, दस कलग काम करने के बाद बीचावेका और ठीकाalten सान तो संग्सकारे और अगर एक गौरत मच्पूली में बैश्या बन गे अपने परिवार का पेट पाल रही है तो दूरा चारी समाज के दुश्मन तो आप जिसने समाज को सही और गलत का ऐसा उधारन दिया है जिसे हम सही को गलत और गलत को सही समझने लगे हैं शरमानी साहिए आपको खुद को ठेज पोचा कर क्या मिला आपको हमारा क्रोध आप सही नहीं पाती है कहीं नगए तो निकलना था क्रोध पर आप तो हमारा वजूद बटाने आये थे हमारे यहां शाम की बोनी के बाद जो भी आए वो बहुत खास होता है हम उसे ऐसे नहीं जाने के तो पत्थर से बने हम जो काम करने आये थे वो करके ही जाएंगे ठीक है हम नहीं रोकेंगे आपको लेकिन हम भी कोई काम अधोरा नहीं छोड़े नफरत करते हम वैशा शबसे और ऐसी ओरतों से बहुत ज्यादा नफरत नफरत से तो जंग जीती जाते हैं हमें तो आपका दिल जीतना है आप जंग जीते हम आपका दिल जीतेंगे बस जो आप चाहती वो कभी नहीं होगा हो तो क्या छू तो लिया प्रश्यस से नफरत है न आपको पर क्या आपको पता है कि ये धंदा करने वाली ओरतें अपना पेट कात कर सामने वाले व्रिदाश्रम को चला रही है क्योंकि वो नहीं जाती कि कोई भी बूड़ा माबाब जिसे उसके बच्चों ने बीच रास्ते पर भेग दिया है वो भूगा सुए आप तो ये जरूर जानते होगे कि रात रानी तोड़कर यहां एक मॉल बन रहा है तो जगह जब अनात बच्चों का अश्रम बन जाएगा तो उसका उधाटन तुम्से तरवाती है एक बिल्डर ने यहां बहुत पैसे लगाए है आया था हमारी अका को जूटे पैसे का लालशते में लेकिन हमारी अका जान गई और रोमानी नहीं क्योंकि हमारी रोजगारी के साथ साथ हजारों बुजर्गों की जिंदगिया भी जुड़ी है जिसे आपके समाजवालों ने अनात कर दिया अब आपको तोड़ना है तो आप तोड़ दीजे हम आपको नहीं रोकेंगे हालो हरी ओम काम हो गया ना मिठाई बाटते का यह रात रानी को तोड़कर मॉल बनने वाला है सच सच बताना हूं वह का है ना हमको भी बात में पता चला हम आपको पता नहीं वाले थे समाद सेवा के नाब पे सौदा कर लिया तुम्हें तौरियो मॉम वलती से कई दिख मत जाना जिंदा गाड़ देंगे जमीन में तुम्हें माफ कर दीजे का पिसेस बागू कलती से मिस्टी हो गया कह देना उस विराठसे इस रात्रानी की इमारत को हाथ लगाने से पहले हमारे साये से गुजरना होगा उसे बाकी तो तुम अच्छे से चानते ही हो अब वैश्या शब्द से नफरत नहीं करते हो हो सके तो माफ कर देना सही और गलत की परक सीख के जा रहे है कुछ छीनने आये थे कुछ दे के जा रहे है अजय है झाल झाल